नमस्कार, मैं हूँ Shashwat Singh. News for social में आपका स्वागत है। उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत का जन्म 1964 में राज्य के पौड़ी गढ़वाल जिले के सोरोन गाँव में हुआ था। सार्वजनिक जीवन में रावत की पहली भूमिका उन्नीस सौ तिरासी से 1988 तक आरएसएस के प्रचारक के रूप में रही। रावत बिड़ला कैंपस श्रीनगर से समाजशास्त्र में स्नातकोत्तर और पत्रकारिता में डिप्लोमा धारक छात्र राजनीति में प्रवेश किया और एबीवीपी उत्तराखंड इकाई के संगठनात्मक सचिव और 1990 के दशक की शुरुआत में एबीवीपी के राष्ट्रीय सचिव बने। वह उन्नीस सौ बिरानवे में हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय में छात्र संघ के अध्यक्ष भी थे। वह उन्नीस सौ छियानवे में उत्तर प्रदेश भारतीय जनता युवा मोर्चा के राज्य उपाध्यक्ष बने। बुधवार सुबह यहाँ आयोजित विधायक दल की बैठक में गढ़वाल के सांसद और राज्य के पूर्व भाजपा अध्यक्ष और राज्य के शिक्षा मंत्री रावत को सीएम नामित किया गया और उन्हें दोपहर चार बज के पाँच मिनट पे शपथ ली गई। रावत ने अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए राम जन्मभूमि आंदोलन में भाग लिया। नींव समारोह पिछले साल आयोजित किया गया था। 2019 में एक अनुकूल अदालत के फैसले के बाद और दो महीने जेल में बिताए। उन्नीस सौ सत्तानवे में वह उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्य चुने गए, लेकिन वे उत्तराखंड के लिए राज्य के लिए उत्सुक थे। फिर यूपी का हिस्सा और इसके लिए अभियान में सक्रिय रूप से भाग लिया। भाजपा के नेता जो उस सालों से उन्हें जाना जाता है, जब उत्तराखंड को 2000 में उत्तर प्रदेश से विभाजित किया गया तो वह राज्य के पहले शिक्षा मंत्री बने और 2002 तक बने रहे। 2007 में उन्हें उत्तराखंड भाजपा के राज्य महासचिव के रूप में चुना गया। मई 2019 में वह अपने राजनीतिक गुरु बीसी खंडूरी के बेटे और अपने प्रतिद्वंदी मनीष खंडूरी को 3.5 लाख वोटरों से हराकर पौड़ी लोकसभा सीट से लोकसभा के लिए चुने गए। उसी वर्ष उन्हें हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रभारी भी बनाया गया। रावत ने पीएम नरेंद्र मोदी सहित केंद्रीय नेतृत्व का आभार व्यक्त किया। उन्होंने अपने आरएसएस के दिनों को भी याद किया और कहा कि किस तरह पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी के साथ मुलाकात ने उनकी राजनीति को प्रभावित किया। उन्होंने कहा कि मैं विधानसभा अध्यक्ष trivendra singh rawat द्वारा शुरू किए गए विकास कार्यक्रमों पर काम करना जारी रखूँगा ताकि अगले विधानसभा चुनाव में जीत सुनिश्चित की जा सके।
अगर आपको यह हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए News4Social.